Hello guys, let's memorize trick series. Vedemy के इस ट्रिक सीरीज में आपका स्वागत है। और आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, जिस ट्रिक के बारे में बात कर रहे हैं, वो है एंजाइम इनहिबिशन। ठीक, तो हम सब जानते हैं कि एंजाइम इनहिबिशन जो है लीन वीवर बर्क प्लॉट के बारे में अगर हम बात करें तो चार तरह के इनहिबिशन होते हैं, कॉम्पिटिटिव, अनकॉम्पिटिटिव, नॉन कॉम्पिटिटिव और मिक्स्ड इनहिबिशन। इन सब के बारे में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कि कब वी मैक्स बढ़ रहा है, कब वी मैक्स चेंज हो रहा है, कब के एम चेंज हो रहा है, कब स्लोप चेंज हो रहे हैं। तो इन चारों में जब बात करते हैं तो अपने को कंफ्यूजन हो जाती है कि क्या हो रहा है, वी मैक्स चेंज हो रहा है, के एम चेंज हो रहा है, क्या हो रहा है। इस तरह के बहुत सारे कंफ्यूजन जो हैं वो आते हैं। तो इसका सबसे सही तरीका तो अगर देखें तो ये है कि इन ग्राफ्स को एकदम पिक्चराइज कर लेना दिमाग में। इन ग्राफ्स को पिक्चराइज करने से क्या होता है कि एक बार हमने ग्राफ ड्रॉ किया तो हमको खुद ही मालूम चल जाएगा कि क्या है, वी मैक्स चेंज हो रहा है, नहीं हो रहा है, के एम चेंज हो रहा है, नहीं हो रहा है, स्लोप चेंज हो रहा है, नहीं हो रहा है। ये सारी चीज़ें हम सिर्फ ग्राफ को देख के बता सकते हैं। लेकिन अगर नहीं हो रहा है तो उसके लिए फिर आगे भी ट्रिक्स हैं, बट अभी देख लेते हैं कि ग्राफ को मेमोराइज करने के लिए क्या है। तो कॉम्पिटिटिव जो है, कॉम्पिटिटिव उसके लिए अपने को जो शेप याद रखनी है, जो ऑब्जेक्ट याद रखना है वो है सीजर। सीजर क्यों, अभी देख लो, अभी ये याद हो जाएगा सीजर भी कि कैसे याद हो जाएगा। कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव किसको बोलते हैं, जहाँ पे कंपटीशन हो, जहाँ पे दो चीज़ों, दो एंजाइम, दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में कंपटीशन हो। और कंपटीशन का पहला स्लोगन क्या होता है, लोग क्या बोलते हैं कि गला काट, गला काट कंपटीशन है, है ना, गला काट कंपटीशन। तो जहाँ काटने की बात आ गई, जहाँ काटने की बात आ गई वहाँ क्या काम आएगा, वहाँ काम आएगा कैंची। ठीक, तो सीजर यहाँ पे अपने को याद रखना है। सीजर याद रखने से क्या होगा कि हमें कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन का शेप, शेप जो है वो याद हो जाएगा। क्या है, ये एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, ये तो अपने को मालूम ही है। तो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पे ये जो शेप आ रहा है वो किससे रिजेंबल कर रहा है, सीजर से। और सीजर का जो हिंज है, हिंज पे क्या है, वाई एक्सिस क्रॉस कर रहा है उसको। तो ये चीज़ याद रखनी है। अब इससे क्या चीज़ हो जाएगा, इसमें वी मैक्स जो देखो वो कांस्टेंट, मतलब कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा है, सेम ही है इनहिबिशन के केस में भी और विदाउट मतलब नॉर्मल कंडीशन में भी और इनहिबिटर ऐड होने पे भी वी मैक्स जो है वो चेंज नहीं हो रहा है। के एम क्या है, के एम की वैल्यू जो है, के एम की वैल्यू जो है वो इंक्रीज हो रही है।
कैसे इंक्रीज हो रही है, ये निगेटिव में वैल्यूज़ हैं। अगर इनहिबिशन का जो के एम है वो यहाँ पे है वन अपॉन के एम, तो के एम की वैल्यू क्या है, इंक्रीज हो रही है इधर। तो इस तरह से जो है हम वी मैक्स और के एम की वैल्यू देख सकते हैं। यहाँ पे अगर वही अनकॉम्पिटेटिव की बात करें, अनकॉम्पिटेटिव मतलब अनकॉम्पिटेटिव है तो उस केस में अपने को याद रखना है वो जो है वो है लैडर। लैडर याद रखना है मतलब ये दोनों अलॉन्ग विथ एक दूसरे के साथ चलेंगे, लैडर की तरह चलेंगे। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वी मैक्स चेंज हो रहा है, इनिबिशन के केस में कुछ अलग है और नॉर्मल केस में कुछ अलग है। इनिबिशन के केस में क्या है कि वी वी मैक्स जो है इनिबिशन के केस में वो कम हो जा रही है और इन और जो नॉन इनिबिशन का अन इनिबिशन का केस है, नॉर्मल केस है, उसमें क्या है, ज़्यादा है वी मैक्स की वैल्यू। ऐसे ही के एम की वैल्यू भी चेंज हो रही है, तो यहाँ के एम और वी मैक्स दोनों ही चेंज हो रहे हैं। इसी तरह नॉन कॉम्पिटेटिव को भी हम एनालाइज कर सकते हैं। नॉन कॉम्पिटेटिव के लिए हम वी याद रखेंगे, क्या याद रखेंगे, वी। तो ये वी शेप का है, इसमें के एम क्या है, सेम रह रहा है, दोनों के लिए क्या है, के एम की वैल्यू सेम है, लेकिन वी मैक्स चेंज हो रही है। वी मैक्स किसके लिए अधिक है, वी मैक्स जो है नॉन इनिबिशन के केस में मैक्सिमम है और इसके लिए इनिबिशन के केस में वी एम जो है, वी मैक्स जो है वो कम हो जा रही है। ऐसे ही अगर मिक्स्ड इनिबिशन का केस देखें तो मिक्स्ड इनिबिशन के केस में हमको याद रखना है कि ये एक इनॉग्रेशन का रिबन है और इसको कौन काट रहा है, इनको जो काट रहा है वो एक सीजर है। तो अगर हम इस वाई एक्सिस को, इस वाई एक्सिस को रिबन कंसीडर कर लें तो ये अगेन एक सीजर है जो इस इनॉग्रेशन रिबन को कट कर रही है। तो यहाँ से हम क्या देख सकते हैं, यहाँ से हमको ये एनालाइज होगा कि ये जो वाई एक्सिस पे है ये जो रिबन, इसको दो एंड पे ये रिबन कट हो रही है। ओके, दो एंड पे ये रिबन कट हो रही है, यानी कि यहाँ पे वी मैक्स चेंज हो रहा है, दोनों के केस में वी मैक्स चेंज हो रहा है। और वी मैक्स ज़्यादा किसके केस में है, नॉन नॉर्मल केस में, इनिबिटर के केस में वी मैक्स की वैल्यू कम हो जा रही है। ऐसे ही के एम की वैल्यू इनिबिटर के केस में जो है वो इंक्रीज हो रही है और नॉन इनिबिशन के केस में ये डिक्रीज है। या बोल सकते हैं कि नॉर्मल केस में जो वैल्यू है उससे इनिबिशन, मिक्स्ड इनिबिशन के केस में के एम की वैल्यू बढ़ जा रही है, इंक्रीज हो जा रही है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं ये कैंची के दोनों एंड्स हैं, ये हिंज है, हिंज है और यहाँ पे वी मैक्स की वैल्यू हम देखेंगे कहाँ पे, जहाँ पे इनॉग्रेशन रिबन है।
वहाँ पे हम देख रहे हैं कि वी मैक्स की वैल्यू जो है वो चेंज हो रही है। तो इस तरह से अगर किसी को ग्राफ याद रह जाएगा तो वो उसको बाकी की कुछ चीज़ें याद ही नहीं करनी है कि के एम कब बढ़ा कब कम हुआ, वी मैक्स कब बढ़ा कब कम हुआ। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको ग्राफ याद है तो कोई टेंशन ही नहीं है। ग्राफ याद करने के लिए ये ऑब्जेक्ट्स याद कर सकते हैं, कॉम्पिटेटिव के लिए सीजर, अनकॉम्पिटेटिव के लिए लैडर और नॉन कॉम्पिटेटिव के लिए वी, ओके, और मिक्स्ड इनहिबिशन के लिए इनॉग्रेशन रिबन के साथ जो है वो सीजर। ये इतना याद रखना है। अब अगर इतने पे भी नहीं याद हो रहा है, नहीं समझ में आ रहा है, तो चीज़ें याद कर सकते हैं, वो उसके लिए क्या है, नैमोनिक है। तो यहाँ पे हम कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन की बात कर रहे हैं सबसे पहले। तो कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन के बारे में हमने पहले ही देखा कि अगर ये सीजर है तो यहाँ इसका वीमैक्स अगर आप देखो ये इनहिबिट, ये नॉर्मल केस है जहाँ पे कोई इनहिबिशन नहीं हुआ है। ये जो है इनहिबिटर का केस है। इनहिबिटर के केस में क्या है, के एम की वैल्यू इंक्रीज हुई है, ओके, और यहाँ पे क्या है, के एम की वैल्यू डिक्रीज हुई है। ये वी मैक्स क्या है, कांस्टेंट है यहाँ पे, तो के एम की वैल्यू क्या है, इंक्रीज हो रही है, वी मैक्स जो है दोनों के लिए सेम है। स्लोप क्या है, चेंज हो रहा है, स्लोप दोनों के लिए ही चेंज हो रहे हैं। इंटरसेप्ट जो है, वाई इंटरसेप्ट जो है वो सेम है, दोनों के लिए वाई इंटरसेप्ट जो है वो सेम है। तो अब यहाँ पे अगर देखें तो ये कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन है, तो हम इसको एक लाइन से याद रखेंगे, वो है सैमी सोचे सेव इनकम। ये कोई बंदा है, इसका नाम सैमे है, सैमी है या सामी है, कुछ भी याद रख लो, सामी सामी, समझ। तो सामी से याद रख सकते हो कि सामी सोचे सेव इनकम, कोई बंदा है वो अपनी इनकम सेव करने के बारे में सोचा है। तो सामी, इससे क्या हो रहा है, अपन इससे देख रहे हैं वाई को, इंटरसेप्ट वाई जो है वो सेम रह रही है। क्या है, इंटरसेप्ट वाई जो है वो सेम रह रही है। सोचे में सो जो है वो स्लोप को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो स्लोप जो है सोचे चेंज हो रहा है, स्लोप जो है वो चेंज हो रहा है। ऐसे ही सेव, सेव, सेव के लिए क्या हो गया, से, से जो है वो सेम, और वी, वी जो आ रहा है सेव में वो क्या, किसको रिप्रेजेंट करता है, वी मैक्स को। वी मैक्स जो है वो सेम रह रहा है। वैसे ही इनकम, इनकम, इनकम को अगर हम दो तरह से देख सकते हैं, इनकम मतलब इंक्रीज इन के एम, के एम जो है वो इंक्रीज हो रहा है, प्लस कम वर्ड आने से हमको ये भी मालूम पड़ेगा कि ये क्या है, Competitive inhibition, income competitive inhibition. तो अपने को ये याद रह जाएगा कि सैमी सोचे सेव इनकम, यानी कि सैमी में सेम वाई, सेम स्लोप जो है वो चेंज, सेम वी मैक्स और इनकम मतलब के एम इंक्रीज हो रहा है। तो ये कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन के लिए है।
उसके बाद अगर अन अनकॉम्पिटेटिव का बात करें, अनकॉम्पिटेटिव की बात करें तो अनकॉम्पिटेटिव में वी मैक्स चेंज हो रहा है, दोनों के लिए वी की वैल्यू चेंज हो रही है, और वी मैक्स कहाँ मिल रहा है, नॉन इनिबिशन के केस में वी मैक्स जो है वो ये है और इनिबिशन केस में ये है। के एम भी चेंज हो रहा है, दोनों के लिए के एम की वैल्यू भी चेंज हो रही है। तो के एम लेकिन अगर देखा जाए तो इनिबिशन के केस में के एम क्या है और माइनस की तरफ जा रहा है, मतलब वो रिड्यूस हो रहा है, कम हो रहा है। और वी मैक्स क्या हो रहा है, वी मैक्स जो है वो बढ़ रहा है। क्या वी मैक्स, सॉरी वी मैक्स जो है वो भी, वी मैक्स जो है ये इनिबिशन का केस है, पिंक वाला, पिंक वाला ऊपर की तरफ जाएगा, मतलब वी मैक्स जो है वो रिड्यूस हो रहा है। ओके, वन बाई वी की वैल्यू बढ़ रही है, ऊपर जा रहा है, इनिबिशन ऊपर वाला है तो वन बाई वी की वैल्यू बढ़ रही है, वन बाई वी की वैल्यू बढ़ रही है, मतलब वी मैक्स जो है उसकी वैल्यू कम हो रही है। तो इसलिए यहाँ पे जो वी मैक्स की वैल्यू है वो कम हो रही है। तो हमने यहाँ पे क्या क्या देखा, के एम कम हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, वी मैक्स भी रिड्यूस हो रहा है, स्लोप जो है वो सेम है और वाई जो है वो चेंज हो रहा है। तो यहाँ हम एक लाइन याद रख सकते हैं, अंकल विमल रेड कमरे में स्लो सॉन्ग चलाए, अंकल विमल रेड कमरे कमरे में स्लो सॉन्ग चलाए। उससे क्या होगा, अंकल के लिए अनकॉम्पिटेटिव, आप याद रख लोगे कि अंकल अनकॉम्पिटेटिव। अब इसके बाद विमल रेड, विमल रेड क्या दिखाएगा, V max, Vimal V V red, ये कोई अंकल है, उनका नाम विमल है, वो रेड कमरे में स्लो सॉन्ग चलाते हैं। तो अंकल जो है वो अनकॉम्पिटेटिव इनिबिशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, विमल जो है विमल वी मैक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, और रेड, रेड मतलब रिड्यूस, रिडक्शन, रिडक्शन, रिडक्शन हो रहा है वी मैक्स की वैल्यू में। तो अपने को ये याद हो जाएगा कि वी मैक्स की वैल्यू रिड्यूस हो रही है अंकल विमल रेड कमरे में। कमरे, कमरे, कमरे का के एम आर ई मतलब के एम जो है वो भी रिड्यूस हो रहा है रेड कमरे में। स्लो सॉन्ग चला है, स्लो सॉन्ग मतलब स्लो, स्लोप जो है वो सेम रह रहा है, एस एस से याद रखेंगे, slow song, slow song, slope जो है एस जो है वो सेम रह रहा है, स्लोप जो है सेम रह रहा है। अब चला ए, चला ए मतलब च चेंज हो रहा है, सी एच ए से चेंज हो रहा है, क्या चेंज हो रहा है, वाई, चला ये वाई चेंज हो रहा है। ओके, तो इस तरह से अनकॉम्पिटेटिव याद हो जाएगा। कैसे याद हो जाएगा, अनकॉम्पिटेटिव के केस में याद रखना है, अंकल विमल रेड कमरे में स्लो सॉन्ग चलाए, मतलब अंकल जो है, अंकल अनकॉम्पिटेटिव, विमल, विमल जो है वी मैक्स रेड, रेड जो है वो रिड्यूस, वी मैक्स रिड्यूस हो रहा है। के एम रे कमरे में, कमरे मतलब के एम जो है वो भी रिड्यूस हो रहा है। स्लो सॉन्ग मतलब स्लोप जो है वो सेम है, चलाए मतलब वाई जो है वो चेंज हो रहा है। तो इस तरह से ये याद रख सकते हो ऑन कॉम्पिटिटिव के केस में। बट मैं अभी भी यही कहूँगी कि ग्राफ याद रखना बेस्ट है, बेटर है कि अगर आपको ग्राफ का ऑब्जेक्ट याद है तो आप आराम से उसको ड्रॉ कर लोगे कि वन बाई वी इधर है, वन बाई एस इधर है और ये रहा, ये रहा, ऐसे रहा, और खुद ही वहाँ पे अपना सोच सकते हो कि क्या हो रहा है, क्या घट रहा है, क्या बढ़ रहा है, क्या चेंज हो रहा है, क्या सेम रह रहा है। उसके बाद अगर नॉन कॉम्पिटेटिव है तो नॉन कॉम्पिटेटिव के केस में क्या याद रखना है, वी, ओके, वी याद रखना है। तो वी के लिए क्या अगर हम देखें तो के एम की वैल्यू सेम रहती है, वी के लिए के एम की वैल्यू क्या है, सेम है। वी मैक्स लेकिन चेंज हो रहा है, कैसे चेंज हो रहा है, वी मैक्स घट रहा है, है ना, वी मैक्स पिंक ग्राफ के लिए क्या है, घट रहा है। अब पिंक वाले लाइन के लिए वी मैक्स जो है वो घट रहा है। अब स्लोप क्या है, स्लोप भी चेंज हो रहा है और इंटरसेप्ट भी चेंज हो रहा है। तो इसके लिए हम जो या-, लाइन याद रखेंगे वो या, याद रखेंगे वो है निंदा, निंजा देव शाम को चाय सॉन्ग चाहे। कोई निंजा, निंजा आप जानते हो, निंजा समझ रहे हो ना, तो कोई निंजा है उसका नाम देव है। हमने क्या नाम रख दिया है, इस निंजा का नाम देव रख दिया। उसको शाम को चाय चाहिए होती है और सॉन्ग चाहिए होता है, तो इसलिए इसने ये क्या ले रखा है, चाय ले रखा है, बगल में गाने चला रखे हैं और शाम को बैठा है मस्त एकदम चाय और सॉन्ग, अ, चला के चाय पी रहा है अपने दोस्त के साथ। तो निंजा देव को शाम को चाय सॉन्ग चाहिए, ओके, चाय सॉन्ग चाहे। तो निंजा, निंजा हमने क्यों यूज किया है, निंजा यूज किया है N for N in, N in, ninja जहाँ आ जाएगा आप समझ जाओगे कि निंजा जी में हम किसकी बात कर रहे हैं, नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन की। अब यहाँ पे देव, देव से क्या है, वी जो है वी मैक्स को प्रेजेंट कर रहा है और डी डिक्रीमेंट, डिक्रीज, डिक्रीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। ऐसे ही शाम को, शाम को से क्या है, सेम के, हमको क्या समझ में आ रहा है, सेम के, के जो है के की वैल्यू वो सेम रह रही है। ऐसे ही चाय, चाय से वाई जो है वो चेंज हो रहा है, वाई जो है वो चेंज हो रहा है, वाई चेंज हो रहा है। सॉन्ग चाहे, सॉन्ग चाहे, सॉन्ग को हम यहाँ पे स्लोप अगर कंसीडर करें, स्लोप कंसीडर करें तो चाहे जो है वो चेंज कर रहा है, तो स्लोप चेंज हो रहा है, चाय चे-, चाय जो है वो वाई चेंज हो रहा है।
शाम को मतलब के सेम है, वी डिक्रीज हो रहा है, तो यहाँ पे हम क्या याद रखेंगे, निंजा देव शाम को चाय सॉन्ग चाहे। तो निंजा नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन में वी मैक्स डिक्रीज हो रहा है, के सेम रह रहा है, वाई जो है वो चेंज हो रहा है और स्लोप जो है वो भी जो है चेंज हो रहा है। तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन में निंजा देव शाम को चाय सॉन्ग चाहे। ठीक, अगर ग्राफ याद रखोगे तो खुद ड्रॉ करके खुद ही इंटरप्रेट कर लोगे, बट अगर याद रखना है तो इस तरह से ये भी याद रख सकते हो। इसके बाद बात आती है मिक्स्ड इनहिबिशन की। मिक्स्ड इनहिबिशन के लिए अगर हम ग्राफ देखें तो मिक्स्ड इनहिबिशन का ग्राफ कुछ ऐसा है, और यहाँ पे जो हमने ऑब्जेक्ट रखा है वो क्या याद रखा है, इनॉग्रल रिबन को कट करता हुआ एक सीजर। ओके, तो इनॉग्रल रिबन वाई एक्सिस है जिसपे वन बाई वी की वैल्यू है। अब यहाँ पे ये हिंज है और ये जो है के एम की वैल्यूज़ हैं, के एम की वैल्यूज़ हैं। तो अगर हम एक को इनहिबिशन इनहिबिटर और एक को नॉर्मल मान ले तो अपना अपन देख सकते हैं कि के एम की वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है, के एम की वैल्यू बढ़ रही है, पिंक वाले के लिए बढ़ रही है, और जो वी की वैल्यू है वो क्या हो रही है, वी की वैल्यू जो है वो कम हो रही है, वी मैक्स की वैल्यू कम हो रही है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, के एम की वैल्यू बढ़ रही है, वी मैक्स की वैल्यू घट रही है, स्लोप जो है वो चेंज हो रहा है और वाई इंटरसेप्ट भी चेंज हो रहा है। तो यहाँ हम याद रखेंगे देव की मिक्स चाय। अब देखो आपने तीन याद रखा है, वहाँ पे एक डिफ्रेंशिएशन है, अंकल से अनकॉम्पिटेटिव, निंजा से नॉन कॉम्पिटेटिव और इनकम से कॉम्पिटेटिव, तीनों चीज़ों का डिफ्रेंशिएशन हो रहा था कि कौन सा स्लोगन किसके लिए यूज़ करना है। यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन नहीं है आपको, अगर वो तीन याद रहेंगे तो देव की मिक्स चाय याद करने के बाद आपको याद हो जाएगा कि ये जो है मिक्स, यहाँ पे मिक्स वर्ड यूज़ कर दिया गया है। मिक्स वर्ड यूज़ करने से क्या हो रहा है कि अपने को याद रह रहा है कि यहाँ पे मिक्स्ड इनहिबिशन है। तो अब यहाँ पे मिक्स जो है वो बीच में यूज़ किया है। तो अंकल, निंजा और क्या इनकम, चार चीज, तीन चीज़ें हो गई पहले तीन इनहिबिशन के लिए, यहाँ पे मिक्स इनहिबिशन के लिए देव की मिक्स चाय। कोई बंदा है देव नाम का, उसको क्या चाहिए होता है, मिक्स चाय चाहिए होती है। तो वहाँ पे वी से देव, वी से क्या हो रहा है, वी जो है वो डिक्रीज हो रहा है, के का के आई के इंक्रीज हो रहा है, के क्या हो रहा है इंक्रीज, देव की की जो है वो इंक्रीज हो रहा है। मिक्स मतलब मिक्स इनहिबिशन, और चाय, चाय से क्या रिप्रेजेंट हो रहा है कि वाई जो है वो वाई की वैल्यू जो है वो चेंज हो रही है। तो इस तरह से सारी चीज़ें याद हो गई होंगी।
क्या क्या थी? पहला था कॉम्पिटेटिव के केस में सीजर याद रखना है, सीजर एज अ ऑब्जेक्ट याद रखना है, और याद रखना है सामी सोचे सेव इनकम। क्या? सामी सोचे सेव इनकम। उसके बाद अगर नॉन कॉम्पिटेटिव याद रखना है तो लैडर याद रखनी है, और लैडर के साथ याद रखना है कि अंकल विमल रेड कमरे में स्लो सॉन्ग चलाए, अंकल विमल रेड कमरे में स्लो सॉन्ग चलाए। और नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन के लिए क्या याद रखना है? निंजा देव शाम को चाय सॉन्ग चाहे, निंजा देव शाम को, निंजा देव शाम को चाय सॉन्ग चाहे। ओके, और इसी तरह अगर मिक्स्ड इनहिबिशन है तो देव की मिक्स चाय याद रखनी है इनॉग्रेशन सीजर के साथ। ओके, तो इस तरह से मेरे को लगता है कि आपको ये अनकॉम्पिटेटिव कॉम्पिटेटिव ये जो ग्राफ के जो कंफ्यूजन थे कि क्या है, क्या इंक्रीज हो रहा है, क्या डिक्रीज हो रहा है, वो आपको अभी आसानी से याद हो जाएगा। जनरली इसको याद करने के लिए यही तरीका होता है कि ग्राफ याद कर लो, वो बेटर है, बेस्ट है। लेकिन अगर ग्राफ नहीं याद हो रहा है तो फिर ये अल्टरनेटिव तरीके तो हैं ही हैं। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ें पसंद आएंगी, आप इनको यूज़ करोगे अच्छे से और अप्लाई करोगे, अपने दिमाग में सब कुछ रखोगे। रिवाइज करते रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का कंफ्यूजन होता है कि इतने सारे नेमोनिक्स हैं, इतना सारा कुछ तैयार करते करते नेमोनिक्स ही नेमोनिक्स कैसे याद रह जाएगा। तो यस, कुछ भी याद रखना है, कुछ भी याद रखना है, बहुत सारा कुछ याद रखना है, तो उसका एक ही उपाय है कि रिवीजन, फ्रिक्वेंट रिवीजन। जितना आप फ्रिक्वेंट रिवीजन करोगे पुरानी चीज़ों को, नई चीज़ों को पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, पर एक टाइम इंटरवल बना लो, एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल बाद आपको वो चीज़ रिवाइज करनी है, वो चीज़ ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप रिवीजन नहीं करोगे तो आप कितना भी पढ़ोगे तो हर चीज़ भूल जाएगी, हर कुछ भूल जाएगा। तो ये एक चीज़ जो महामंत्र है कुछ भी याद रखने का, लगातार रिवाइज करना, फ्रिक्वेंट रिवीजन बहुत ज़रूरी है। शुरू में जब तक वो आपको याद नहीं होता, आप एक दिन, दो दिन, तीन दिन उसको रेगुलर रिवाइज करो। जब वो एक दो तीन दिन बाद एक बार आपको याद हो जा रहा है तो आप उसके बाद इंटरवल, टाइम इंटरवल बढ़ा दो, उसको एक हफ्ते बाद रिवाइज करो, और अच्छा से अच्छे से याद हो गया, एकदम ये हो गया कि हाँ एकदम अब तो याद ही याद है, तो चलो उसको एक महीने बाद रिवाइज कर लो। लेकिन रिवीजन ज़रूरी है, जितना आप फ्रिक्वेंट रिवीजन करोगे आपके हर कॉन्सेप्ट पे आपकी पकड़ बढ़िया बनी रहेगी। तो ठीक है, अब ऐसे ही रिवाइज करते रहिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट निमोनिक सीरीज में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.